नमस्कार, Lead India के इस सेशन इजी लीगल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं डॉक्टर तरुणा एस गौड़। आज हम अपने नए एक लीगल सब्जेक्ट पर बात करेंगे जो कि आम लोगों से बहुत जुड़ा हुआ है। जब भी कभी कोई आंदोलन होता है तो वहाँ पर लोग जमा होते हैं, उसके बाद में police भी आती है और उसके बाद कई बार जो है आपस में क्लैश होते हैं। हाल ही में जैसे बिहार में बेरोजगार युवा थे जो कि एक डेमोन्स्ट्रेशन कर रहे थे, वहाँ पर police ने lathi charge किया। इसी से जुड़ा हुआ सवाल, बहुत सारे सवाल हैं जो हम अपने लीगल एक्सपर्ट और दिल्ली हाई कोर्ट के Advocate श्री SubhashSingh जी से पूछेंगे। सर, आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्कार नमस्कार मैडम, नमस्कार।
सर, आज का जो विषय है वो आम लोगों से जुड़ा हुआ है, पब्लिक से जुड़ा हुआ है, युवा इसमें बहुत इन्वॉल्व हैं।
हम्म हम्म हम्म
अक्सर क्या होता है, जब हम अपनी कुछ भी होता है तो उस पर रिएक्ट करते हैं और एक जगह असेंबल होते हैं, ऐसे में police भी वहाँ आती है और उसके बाद कई बार कई घटनाओं में lathi charge होता है।
हम्म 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 हम्म
तो आखिर police के पास ये क्या हक है कि वो आम जन पे, जिसके पास कोई हथियार नहीं, उस पर lathi charge करे?
देखिए, आपने बहुत फेमस सेक्शन है crpc का, वो सेक्शन है एक सौ चौवालीस। मैं अपने दर्शकों को भी बता दूं कि जो आ, दो बुक है, दो कानून की किताब है, एक को बोलते हैं Indian penal code I P C और दूसरे को बोलते हैं crpc यानी criminal procedure of criminal procedure. अब ये दोनों बुक जो है I P C यानी कि पीनल कोड यानी कि उसमें अपराधों की सजा कितनी हो ये बताया गया है, और crpc यानी कि अपराध अगर हुआ है तो उसमें सजा दिया कैसे जाए उसकी प्रक्रिया बताई गई है। तो crpc के section एक सौ चौवालीस के अंतर्गत बताया गया है कि अगर police को लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करने के लिए जरूरत हो तो वो एक सौ चौवालीस इन्वोक कर सकती है। और एक सौ चौवालीस अगर कोई उसको तोड़े, मान लीजिए एक सौ चौवालीस लगा हुआ है और उसको अगर कोई ब्रेक करने की कोशिश करता है तो उस समय police को अधिकार है कि वो lathi charge कर सकती है, आंसू गैस के गोले चला सकती है, या जो भी उसके लिए मुमकिन लगता है वो सब कुछ कर सकती है, केवल section एक सौ चौवालीस को मेंटेन करने के लिए, लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए। तो इसी वजह से आ, police जो है lathi charge, यही सेक्शन है जिसकी वजह से lathi charge करती है।
वन अच्छा, तो ये एक सौ चौवालीस बहुत सुनते हैं, धारा एक सौ चौवालीस लागू थी, तो ये क्या है, किस तरह की इसकी नेचर है, इसको थोड़ा एक्सप्लेन कीजिए, क्या होता है?
हम्म हम्म एक सौ चौवालीस सेक्शन तब लगाया जाता है, सीआर ये crpc का सेक्शन है, जब police को ये लगे, सीनियर police ऑफिसर्स ऑफिशियल्स को लगे कि किसी जगह पे प्रोटेस्ट होने वाला है और वहां जो प्रोटेस्ट होगा वहां लॉ एंड ऑर्डर बिगड़ सकता है या कुछ ऐसी संभावना है जो ये गैदरिंग हो रही है पब्लिक की, वो गैदरिंग की वजह से लॉ एंड ऑर्डर को कोई इंपैक्ट हो सकता है या कोई बिना परमिशन लिए हुए लोग गैदर्ड हो रहे हैं, उन सभी परिस्थितियों में section एक सौ चौवालीस crpc police इन्वोक करती है फॉर ए लिमिटेड एरिया में, कि इस लिमिटेड एरिया में आप नहीं रह सकते हैं।
हम्म
तो उसमें क्या होता है कि आप असेंबल नहीं हो सकते, जैसे ग्रुप में असेंबल नहीं हो सकते, दो लोग, तीन लोग, चार लोग असेंबल अगर होते हैं तो उसको माना जाता है कि आप crpc एक सौ चौवालीस का वायलेशन कर रहे हैं।
हम्म तो अगर ये हिंसा भी इसमें शामिल ना हो, मान लीजिए चार लोग पांच लोग हैं, असेंबल हुए किसी पर्टिकुलर जगह पे, उनका मोटिव तो हिंसा नहीं है, तब भी क्या ये धारा एक सौ चौवालीस का उल्लंघन इस
हम्म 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 धारा एक सौ चौवालीस का फिर भी उल्लंघन है, क्योंकि police ने अगर बोला कि वहां पे एक सौ चौवालीस ऑलरेडी लागू किया हुआ है और उसके बाद से आप असेंबल हो रहे हैं, यानी कि एक सौ चौवालीस का उल्लंघन हो रहा है, और इसके लिए police कार्रवाई कर सकती है
हम्म तो वो सेक्शन में lathi charge भी कर सकती है,
कर सकती है अगर police को लगे कि भीड़ को काबू करने के लिए lathi charge की आवश्यकता है तो सीनियर police ऑफिसर्स के आदेश पे कर सकती है।
ऐसा किया तो इसके बदले में police पर कोई एक्शन नहीं होता है।
अगर इलीगल तरीके से किया गया, जैसे मान लीजिए कि सीनियर police ऑफिसर्स ने कोई आदेश नहीं दिया है और सिपाही ने, जवान ने lathi charge कर दिया है, या फिर उसके सरकमस्टांसेस को भी देखा जाता है कि जो lathi charge हुआ वो किन परिस्थितियों में हुआ, क्योंकि जैसे ही lathi charge होता है वहां पे कई लोगों का ह्यूमन राइट्स वायलेट होता है, कई लोगों का फंडामेंटल राइट्स भी वायलेट होता है।
हम्म अच्छा। हम्म हम्म
तो अब ये देखना होता है कि वो एक सौ चौवालीस के लिए जरूरी था या नहीं जरूरी था। अगर वो नहीं जरूरी हो और फिर लोगों का आपने ह्यूमन राइट वायलेट कर दिया, फंडामेंटल राइट वायलेट कर दिया, तो उन police वालों के खिलाफ कार्रवाई भी की जाती है।
तो ऐसे में जो आंदोलनकारी है उनके अपने राइट्स क्या रह गए? क्या वो बदले में, मान लीजिए बहुत lathi charge हो रहा है या कुछ भी, police उसके ऊपर बर्बर एक्शन कर रही है, उसमें अगर वो police पर हाथ उठा दे तो क्या वो उनके ऊपर भी सीरियस धाराएं लगती हैं?
हम्म हम्म देखिए, ऐसा होता है कि दो सेक्शन है बहुत इंपॉर्टेंट जो आपने सवाल किया है कि अगर पब्लिक सर्वेंट अगर कोई काम कर रहे हैं तो पब्लिक सर्वेंट के काम में अगर कोई ऑब्स्ट्रक्शन क्रिएट करता है तो section एक सौ छियासी आईपीसी लगाया जाता है। इसमें यह हुआ कि पब्लिक सर्वेंट अगर काम कर रहे हैं तो आप ऑब्स्ट्रक्शन नहीं क्रिएट कर सकते, आप उनके काम में कोई रुकावट खड़ा नहीं कर सकते हैं। अगर आप रुकावट खड़ा करते हैं तो ये सेक्शन लगा दिया जाएगा। इस सेक्शन में तीन महीने तक की सजा हो सकती है, फाइन हो सकता है। इसका एक्सटेंडेड रूप ये होता है कि आपने ऑब्स्ट्रक्शन लगाया काम में, इसके साथ साथ आप हिंसक हो गए, police के ऊपर आप हाथ उठा दिया, अटैक कर दिया, मार पिटाई कर दी या किसी भी पब्लिक सर्वेंट पे, तो आईपीसी का सेक्शन एक सौ बावन लगाया जाता है। और एक सौ बावन जब लगाया जाएगा तो उसमें तीन साल तक की सजा हो सकती है। ये एक सेफ गार्ड्स मिला हुआ है पब्लिक सर्वेंट को, जिससे कि वो अपना बचाव करते हैं और जो भी पब्लिक के विषय होते हैं, जो कानून है, उसको लागू करने का काम करते हैं।
ओके सर, आपने हमें बताया, इसमें चार हमने सेक्शन को समझा। पहला हो गया कि जब धारा एक सौ चौवालीस यानी एक सौ चौवालीस, जिसके तहत गैदरिंग को अगर police ने अलाउड नहीं किया है तो वहाँ गैदर नहीं होना है, इसको समझा।
जी हम्म हम्म जी हम्म हम्म हम्म
दूसरा, अगर मान लीजिए उसी मारामारी में आप भी police के ऊपर हाथ उठा देते हैं तो लोक सेवक पर आक्रमण की एक धारा लगती है, वो आपने बताई हमें वन एक सौ
हम्म एक सौ बावन एक सौ बावन और अगर केवल ऑब्स्ट्रक्शन करते हैं, मार पिटाई नहीं करते तो एक सौ छियासी आईपीसी सेक्शन।
हम्म ओके। तो इन ये सभी धाराएं जो है क्या ये बेलेबल हैं, नॉन बेलेबल हैं, ये ऑफेंस किस तरह का माना जाता है?
ये सेक्शन बिलेबल है, बहुत सीरियस ऑफेंस की कैटेगरी में नहीं रखा जाता है इसको, लेकिन आजकल तो सुप्रीम कोर्ट ने यह भी आदेश दिया है और कि अगर किसी भी सेक्शन में जिसमें सजा सात साल से कम हो उसमें police अब सीधे सीधे अरेस्ट नहीं कर सकती है, उसमें police को नोटिस देना होगा, नोटिस देकर के कहना होगा आरोपित व्यक्ति को कि आप आके इन्वेस्टिगेशन ज्वाइन कर लीजिए।
हम्म हम्म हम्म
अगर वो ज्वाइन ना करे तब police अरेस्ट करने की कार्रवाई कर सकती है। तो सात साल की कम की जो भी सजाएं हैं उसमें एक तरीके का रिलीफ मिला हुआ है सुप्रीम कोर्ट की तरफ से।
हम्म ये और भी अच्छी बात बताई। इस विषय पे हम अगले लीग, इजी लीगल के एपिसोड में बात करेंगे आपसे ज़रूर, लेकिन अभी जो हमने धाराएं समझी वो डेमोन्स्ट्रेशन से संबंधित थी, आपने इन पर बहुत अच्छे से बताया और इसके लिए हम आपका बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं अपने दर्शकों की तरफ से भी।
जी thank you,
Thank you so much.
thank you so much, thank you so much.